Hello friends, my name is vaidehi patel from ASHWAMEGH VIDYALAYA। बच्चों, हम लोगों ने चैप्टर वन तो फिनिश कर ही लिया है, अभ्यास स्वाध्याय भी हो गया है। ये सब कुछ समझने की बातें हैं, वैसे भी ये सब हम लोग सिक्स और सेवेंथ में समझ ही गए हैं, लेकिन एक बार फिर से हम लोग रिपीट कर देते हैं। आपको सिर्फ ये रीड करना है बैठ के, ओके। मैं फटाफट आपको ये सब समझा लेती हूँ। वचन परिवर्तन, वचन यानी एक से ज़्यादा, पूरा वचन परिवर्तन एक से अधिक करना है। ताला, ये देखो ताला है तो ये एक ही ताला है, लेकिन उसका वचन परिवर्तन करना है तो ताले। उपर्युक्त शब्दों को पढ़ने से पता चलता है कि आकारांत पुल्लिंग शब्दों का बहुवचन बनाने के लिए शब्दों के अंतिम आ को ई पर ई कर दिया जाता है। ये सब आकारांत है और उसको किसमें परिवर्तन करना है? बहुवचन में। तो क्या लगेगा पीछे? ए प्रत्यय लगेगा। आ को ई कर दिया जाता है तो ताला ताले, लड़का लड़के। नेक्स्ट देखेंगे, इन शब्दों को पढ़ने से पता चलता है कि अकारांत स्त्रीलिंग शब्दों का बहुवचन करने के लिए शब्दों के अंत में ई और जोड़ दिया जाता है। ये सब स्त्रीलिंग शब्द है। रात, उसको अकारांत स्त्रीलिंग शब्दों का बहुवचन करने के लिए तो रात है रातें, एक रात हमने गुजारी, लेकिन एक से ज़्यादा अगर बोले तो हमने बहुत सारी रातें गुजारी, रातें यानी एक से ज़्यादा, तो रात रातें। ये देखो अप्रत्यय को हमें ई प्रत्यय लगाना है। बहन बहने, किताब किताबें, भैंस भैंसे। समझ में आया? आगे देखिए, यहाँ हम देख सकते हैं कि आकारांत स्त्रीलिंग शब्दों का बहुवचन बनाने के लिए भी शब्दों के अंत में ई जोड़ दिया जाता है। अब यहाँ पे आकारांत है तो कौन सा प्रत्यय लगेगा? ई। तो लता लताए, कन्या कन्याएं, सेवा सेवाएं, बालिका बालिकाएं। नेक्स्ट, यहाँ हम देख सकते हैं कि ई कारण स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में या जोड़कर बहुवचन बनाया जाता है। यहाँ स्त्रीलिंग है ई कारण तिथि, तो हमें क्या जोड़ना है पीछे? या। तिथिया, विधि विधिया, लिपि लिपिया, सिर्फ या प्रत्यय हमें जोड़ना है। इसे हम लोग बोलेंगे वचन परिवर्तन करना। यहाँ हम ई कारण स्त्रीलिंग शब्द का बहुवचन करने के लिए शब्द के अंत के ई को ई करके या जोड़ दिया जाता है। बच्चों ये देखियो, सखी, सखी है लेकिन ये बड़ी वाली मात्रा है, है ना, ई, लेकिन हमें जब इसके पीछे या प्रत्यय लगाना होता है तो हमें ये छोटी वाली कर देनी चाहिए। तो सखी सखिया, खिड़की खिड़किया। तो जब भी या प्रत्यय लगेगा तो ये जो बड़ी वाली ई की मात्रा है ना, उसको हम लोग छोटी वाली ई की मात्रा कर देंगे। नेक्स्ट, या अंत वाले स्त्रीलिंग शब्दों का बहुवचन करने के लिए शब्दों के अंतिम या को या कर दिया जाता है। ये या है, ऊपर चंद्रबिंदु लगा दिया जाता है। पुड़िया, पुड़िया, चूहिया चूहिया, ये देखो यहाँ ऊपर चंद्रबिंदु आ जाएगा। उकारांत शब्द, उकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में ई जोड़ने से बहुवचन बनता है। वस्तु, एक ही वस्तु है, बहुवचन बनाने के लिए वस्तुए, धेनु धेनुए, ऋतु ऋतुए। उकारांत शब्द, उकारांत स्त्रीलिंग शब्दों में उ का उ करके ई लगाने से बहुवचन बनता है। वधु वधुए, जू जुए। औकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में ई लगा करके बहुवचन बनाया जाता है। औकारांत गौ, तो इसके पीछे ई लगाओगे तो गौवे। हो गया बच्चों। नेक्स्ट, एक वर्ग, दल या समूह का बोध कराने के लिए कुछ एकवचन शब्दों के अंत में गण, वर्ण, वृंद, जन जैसे शब्द जोड़ दिए जाते हैं। इसमें प्रजा तो प्रजा जन, देखा बच्चों, गण, वर्ग, वृंद, जन, ये सब समूह का, अगर एक समूह प्रजा, प्रजा किसे बोलते हैं? एक आदमी नहीं, लेकिन बहुत सारे आदमी होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं, तो हम उसे बोलेंगे प्रजा। तो प्रजा जब भी समूह का हमें वचन परिवर्तन करना पड़ता है तब हमें पीछे गण, वर्ग, वृंद, जन जैसे शब्द हमें जुड़ने पड़ते हैं। तो प्रजा, प्रजाजन, पाठक, पाठक गण, लेखक, लेखक वृंद, मजदूर, मजदूर वर्ग। ओके, आगे उपर्युक्त नियमों के आधार पर निम्नलिखित शब्दों का वचन परिवर्तन कीजिए। बच्चों, ये आपको होमवर्क करना है। ओके, तो ये आपको सब मैंने वचन परिवर्तन आपको सिखा दिया है, आपको सिर्फ रीड करना है, नोटबुक में उतारना नहीं है। ये सब आपको सिर्फ पढ़ना है और समझना है। ये सब हम ऑलरेडी वैसे भी हम लोग पहले सीख चुके हैं। इसमें देखो गुण, योग और देश। तो गुण को अलग-अलग शब्दों, नए शब्द बनाने हैं, ये जोड़ के सगुण, अवगुण, दुर्गुण, निर्गुण, योग, संयोग, वियोग, उपयोग, प्रयोग। और देश, विदेश, उपदेश, अनुदेश, स्वदेश। आगे देखिए, दूर, नीर, स, अव, प्र, सम, वि, उप, स्व तथा अनु ऐसे शब्दांश हैं जिनका प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं किया जाता है। इन्हें केवल शब्दों के प्रारंभ से ही जोड़ा जा सकता है। दूर तो गुण इज इक्वल टू दुर्गुण, स अधिक गुण इज इक्वल टू सगुण, है ना। आगे। ये आपको पूरा कोष्टक रीड करना है एक बार, ओके। पढ़िए और समझिए। निम्नलिखित उपसर्गों के योग से तीन तीन शब्द बनाइए। चौ, बिन, पर, अन, अध। बच्चों ये देखो, चौका, चौराहा, चौमासा, चौकर, चौपाई। बिन का बिन बात, बिन व्याह, व्याहा, बिन मांगे, बिन कहे। ये जो उपसर्ग है बच्चा, उनका अर्थ इतने सारे नहीं निकलते, लेकिन उदाहरण के लिए देखो तो कहीं ना कहीं हम लोग उसे किसी को जोड़ के हमें शब्द हम लोग बनाते हैं। तो इनका आपको आपकी सिर्फ पढ़ना है, नोटबुक में लिखना नहीं है, बस ढूंढ के एक बार आप रीड कर देना, ओके। ये समझते हैं, पढ़िए और सिर्फ समझिए। लड़ अधिक आई, लड़ अधिक आका, लड़ाई, लड़ा लड़का। चाचा अधिक ई अधिक ईरा, तो क्या आएगा? चाची, चचेरा। दया अधिक आलू, दया अधिक वान, दयालु, दयावान। तो बच्चा हम लोगों ने ये सब समझ लिया है, नोटबुक में लिखना नहीं है, सिर्फ समझना है। लड़ाई, लड़ाका, चाची, चचेरा, दयालु, दयावान, हो गया। ऐसे शब्दांश को शब्दों के अंत में जुड़कर नए शब्दों का निर्माण करते हैं, प्रत्यय कहलाते हैं। शब्द है चल, प्रत्ययता, चलता। खा के पीछे प्रत्यय लगेगा या, तो खाया। सुन के पीछे प्रत्यय लगेगा कर, तो सुन कर। ओके, आपको ये सब सिर्फ रीड करना है बच्चों, सिर्फ रीड और समझना है। निम्नलिखित शब्दों में प्रत्यय प्रत्यय ढूंढिए। तो मनुष्यता, तो कौन सा प्रत्यय है आपको ढूंढना है और सिर्फ समझना है, आपको लिखना नहीं है। ओके फ्रेंड्स, आज आपका होमवर्क कौन सा है? सिर्फ आपको ये सब रीड करके समझना है। Okay, thank you.